कोरोना महामारी की त्रासदी से बचने के लिए 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों का वैक्सीनेशन सुनिश्चित करने की दिशा में कई तरह के कदम उठाए गए। महानगर पालिका ने जहां 150 सेंटर पर प्रतिदिन वैक्सीनेशन शुरू किया, वहीं आपके द्वार वैक्सीन, ड्राइव इन वैक्सीनेशन और अन्य अभियान भी चलाए। सिटी में कुल उन्नीस लाख तिहत्तर हजार लोगों का वैक्सीनेशन होना था, किंतु तमाम प्रयासों के बावजूद अब तक दो लाख सत्तर हजार लोगों ने पहला डोज तक नहीं लिया है। राज्य सरकार के निर्देशों के अनुसार 30 नवंबर तक सभी को पहला डोज सुनिश्चित किया जाना है, जिससे 30 नवंबर तक पहला डोज लेने की अपील महानगर पालिका के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी ने की। उन्होंने कहा कि यदि 30 नवंबर तक पहला डोज नहीं लिया जाता तो महानगर पालिका पहले डोज के लिए वैक्सीनेशन सेंटर बंद कर देगी, जिसके बाद इच्छुक लोगों को मजबूरन निजी अस्पतालों से राशि खर्च कर वैक्सीन लेनी होगी। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की ओर से पर्याप्त मात्रा में कोविशील्ड और कोवैक्सीन का कोटा उपलब्ध कराया जा रहा है। 30 नवंबर के बाद भी राज्य सरकार की ओर से हमेशा की तरह वैक्सीन उपलब्ध करवाई जाएगी, किंतु इसमें केवल अत्यावश्यक सेवाओं के अंतर्गत आने वाले लोगों को ही पहला डोज उपलब्ध किया जा सकेगा। सामान्य लोगों में यदि किसी को अधिक जरूरत हो तो उन्हें भी उपलब्ध होगा, किंतु सामान्य स्तर पर पहला डोज देने की प्रक्रिया बंद की जाएगी। वैक्सीनेशन अभियान का पूरा ध्यान दूसरे डोज पर केंद्रित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि दूसरा डोज देने की प्रक्रिया तेज की जाएगी, जिससे भविष्य में कोरोना की किसी भी त्रासदी के लिए सुरक्षा चक्र तैयार रहेगा।